Ranji Trophy का final Mumbai और Vidarbha के बीच खेला जा रहा है और इससे पहले Mumbai के all rounder Shardul Thakur ने इस टूर्नामेंट पर कुछ कमेंट्स किए थे। इन कमेंट्स को अब इंडियन सीनियर मेंस टीम के हेड कोच Rahul Dravid का सपोर्ट भी मिला है। द्रविड़ का मानना है कि बीसीसीआई को players का वर्कलोड मैनेज करने पर करीबी नजर रखनी चाहिए, जिससे उनकी बेहतरी सुनिश्चित की जा सके। बीती जनवरी में शुरू हुआ Ranji Trophy का सीजन मिड मार्च में खत्म होगा। इस दौरान कई बार तीन दिन के गैप पर भी मैच खेले गए और players ने इस बात की आलोचना भी की थी। शार्दुल ने कहा था, अगले साल बीसीसीआई को इस पर फिर से विचार करना होगा और मैचेस के बीच में ज्यादा ब्रेक देना होगा। सात से आठ साल पहले Ranji Trophy में पहले तीन मैचेस में तीन दिन का ब्रेक होता था, फिर चार दिन का ब्रेक होता था और फिर पांच दिन के ब्रेक के साथ नॉकआउट खेला जाता था। ठाकुर ने आगे कहा, इस साल हमने देखा कि सभी गेम्स तीन दिन के गैप में खेले गए हैं। उम्मीद करना कि final में पहुंचने पर टीम केवल तीन दिन के गैप के साथ लगातार दस गेम खेलेगी, ये घरेलू खिलाड़ियों के लिए बेहद कठिन है। अब शार्दुल को द्रविड़ का सपोर्ट मिला है। इंग्लैंड के साथ खत्म हुई टेस्ट सीरीज के बाद द्रविड़ बोले, हमें players की सुननी होगी क्योंकि वही इस कड़ी प्रोसेस से गुजरते हैं और अपने शरीर को दांव पर लगाते हैं। Ranji Trophy लंबा सीजन होता है और अगर आप इसमें दलीप और देवधर ट्रॉफी भी जोड़ दें, बेस्ट players जो भारतीय टीम में सिलेक्शन की कोशिशों में लगे हैं, इन्हें सबसे ज्यादा cricket खेलनी पड़ती है। ये कई लड़कों के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। द्रविड़ ने बीसीसीआई से इस समस्या का समाधान खोजने की गुहार भी लगाई। उन्होंने कहा, बीसीसीआई को ज्यादा ब्रेक्स देने की जरूरत है। बता दें कि Ranji Trophy को लेकर बोर्ड ने हाल में काफी गंभीरता दिखाई है। बोर्ड सेक्रेटरी Jay Shah ने साफ कर दिया था कि सारे फिट players जो टीम इंडिया का हिस्सा नहीं है, उन्हें Ranji Trophy और अन्य डोमेस्टिक मुकाबले खेलने ही होंगे। ऐसा न करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। और Jay Shah ने कुछ ही दिन बाद दिखा दिया कि उन्होंने ये बात पूरी गंभीरता के साथ कही थी। जय ने लगातार कहे जाने के बावजूद Ranji Trophy ना खेलने वाले श्रेयस अय्यर और ईशान किशन को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से निकाल दिया। हालांकि ऐसा होने के बाद अय्यर Mumbai के लिए रणजी खेलने उतरे, लेकिन तब तक तो कॉन्ट्रैक्ट जा चुका था। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है सूरज ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहिए Lallantop SPORTS। शुक्रिया।